अगर आपने Binance Exchange के ऊपर अकाउंट बनाया हुआ है और अगर आप क्रिप्टो के अंदर ट्रेडिंग करते हो और Binance के ऊपर 90 परसेंट से भी ज़्यादा लोग अभी ट्रस्ट करते हैं और ट्रेड करते हैं, लेकिन Binance के लिए अभी एक बुरी खबर निकल के आ रही है। Binance Australia derivative licence cancel by regulator. Binance exchange का जो डेरिवेटिव्स का लाइसेंस था ऑस्ट्रेलिया के अंदर, उसको जो है अभी गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे कैंसिल कर दिया गया है। तो क्या इसका कोई इम्पैक्ट इंडिया के अंदर पड़ेगा या फिर नहीं पड़ेगा? क्या हमें अपने फंड्स जो हैं Binance Exchange से निकाल लेने चाहिए? सारी बातें जो हैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। Hey hello guys, welcome back to another brand new video. मेरा नाम है असद, आप देख रहे हैं crypto TV India YouTube channel, जहां पे आपको सिर्फ और सिर्फ क्रिप्टो के related news updates and reviews मिलते हैं टाइम टू टाइम। तो जल्दी से जल्दी आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें। सो, अगर आप इंस्टेंट न्यूज़ पाना चाहते हैं तो आप हमारा Telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं टेलीग्राम के ऊपर जो है साढ़े तीन बजे ही ये न्यूज़ हमने डाल दी थी, जैसे ही ये न्यूज़ आई थी। Breaking, the licence of Binance exchange in Australia has been revoked. तो यहाँ पे ये एक बहुत बड़ी खबर है। बहुत सारे लोग अभी चिंता में हैं क्या Binance Exchange भी बंद हो जाएगी एफटीएक्स की तरह। तो सारी चीज़ें जो हैं आज की इस वीडियो में हम एक्सप्लेन करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, the Australian Securities and Investment Commission ASIC has cancelled Binance Australia derivative licence according to a press release on Thursday. तो आज ही ये प्रेस रिलीज हुई है और आज ही इन्होंने बताया कि यहाँ पे ASIC जो यहाँ पे Australian Securities and Investment Commission है, उनकी तरफ से Binance Exchange का जो Binance ऑस्ट्रेलिया का लाइसेंस है वो कैंसिल कर दिया गया है। तो यहाँ पे डायरेक्टली मैं आपको बताना चाहूँगा इसका कोई भी इम्पैक्ट इंडिया के अंदर नहीं पड़ने वाला, क्योंकि ये एक पर्टिकुलर जो कंट्री है उसकी तरफ से इसका लाइसेंस कैंसिल किया गया है। इंडिया की तरफ में इसका कोई भी इम्पैक्ट जो है वो हमें देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे ये ऑस्ट्रेलिया में किया गया है। तो यहाँ पे Binance Australia an arm of the world's largest crypto currency exchange Binance जो यहाँ पे एक शाख है, Binance जो वर्ल्ड वाइड कंपनी है Binance Australia has been ordered by the regulator to close all clients open derivative positions by April 21। तो अप्रैल 21 से पहले पहले यहाँ पे जो भी डेरिवेटिव्स में पोजीशंस ओपन है वो सभी क्लोज कर दी जाएंगी। सो यहाँ पे कुछ दिन पहले यहाँ पे अमेरिका में भी Binance के ख़िलाफ़ लासूट जो है वो चल रहा है और यहाँ पे Binance के ऊपर एक और ये बड़ी बुरी खबर है। Binance के लिए आहिस्ता आहिस्ता Binance के ऊपर वर्ल्ड वाइड में शिकंजा कसा जा रहा है। तो यहाँ पे ये एक बुरी खबर है, हालांकि इसका कोई भी इम्पैक्ट जो है इंडिया के अंदर हमें नहीं देखने को मिलेगा। इंडिया के अंदर जो है हमारे फंड्स अभी के लिए सेफ़ हैं। तो यहाँ पे आज मैं एक एक्सचेंज के बारे में भी मैं आपको बताना चाहूँगा जिसमें आप जिसमें मैं डेरिवेटिव्स ट्रेडिंग करता हूँ। वर्ल्ड की नंबर पाँच की एक्सचेंज है और मैं पर्सनली फ्यूचर्स ट्रेडिंग के लिए उस एक्सचेंज को अभी जो है वो यूज़ कर रहा हूँ और आपके लिए भी एक बेहतर ऑफ़र जो है वो मैं लाया हूँ।
तो इस जो एक्सचेंज है उसका नाम है बायबिट एक्सचेंज और यहाँ पे 10 डॉलर हमारे फर्स्ट 100 यूज़र्स जो होंगे जो आज हमारे रेफरल लिंक के थ्रू साइन अप करेंगे, रेफरल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और ये इस पोस्ट को जो है मैं पिन भी कर देता हूँ यहाँ पे हमारा टेलीग्राम के ऊपर भी जो है ये पोस्ट आपको मिल जाएगी और आप यहाँ पे जो है इसको जो है आके इस लिंक के थ्रू साइन अप कर सकते हो। आपको सिंपली क्या करना है ये 10 डॉलर पाने के लिए, और साथ साथ फ्यूचर्स ट्रेडिंग आपको देखा Binance के ऊपर यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम चल रही है, हालांकि इंडिया के अंदर इसका कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला, लेकिन फिर भी अपने फंड्स को हमेशा डिवाइड करके रखना चाहिए, कम से कम दो तीन एक्सचेंजेस पे अपना अकाउंट होना चाहिए। तो मैंने तो अपना फंड्स डिवाइड करके रखे हुए हैं क्योंकि एफ टी एक्स की तरह कुछ भी हो सकता है, एफ टी एक्स पे कितना बड़ा एक्सचेंज था। तो यहाँ पे आपने सिंपली क्या करना है, आपने रेफरल लिंक के थ्रू साइन अप करना है और उसके बाद यहाँ पे 50 डॉलर डिपॉजिट करना है और एक ट्रेड डेरिवेटिव्स में करनी है, यानी फ्यूचर्स ट्रेडिंग में एक ट्रेड करनी है, लॉन्ग या शॉर्ट। आप लॉन्ग भी कर सकते हो, शॉर्ट भी कर सकते हो, मार्केट के हिसाब से जो भी आपको सही लगे। और मैं यहाँ पे फ्यूचर्स की कॉल टेलीग्राम के ऊपर भी दूंगा, जो लोग हमारे रेफरल लिंक के थ्रू यहाँ पे बायबिट एक्सचेंज के ऊपर अकाउंट बनाएंगे। तो आपको सिंपली यहाँ पे साइन अप करके एक लॉन्ग या शॉर्ट करना है, 50 डॉलर डिपॉजिट करने हैं और आप एलिजिबल हो जाएंगे 10 डॉलर्स के लिए। उन 10 डॉलर्स को आप यहाँ पे ट्रेडिंग के लिए यूज़ कर सकते हो, विड्रॉ भी कर सकते हो, सारी चीज़ें जो है यहाँ पे कर सकते हो। तो यहाँ पे एक अच्छा मौका है, अगर आप अपने फंड्स को डिवाइड करके रखना चाहते हो और सेफ़ रहना चाहते हो तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आज की ये न्यूज़ कैसी लगी, आज की ये वीडियो कैसी लगी, कमेंट करके अपना ओपिनियन ज़रूर दीजिएगा। मेरा नाम है असद, आप देख रहे थे crypto TV India YouTube channel. Have a safe investment.